नमस्का ट्रेडर्स, कोटक की एक्सपाईरी अपडेट पॉड़कास्ट में अब सभी का स्वागत है मैं सहे जगरवाल आज आप से ओवराल मार्केट सेंटिमेंट और इमीडियेट एक्सपाईरी आउट्लुक की बात करूँगा सो डिसेंबर के महीने में निफ्टी ने कोई नया लेवल इस्टाबलिश नहीं किया है जिसको हम ट्रेंड लेवल के तरीके से एक स्ट्रॉंग सपोर्ट मानके चल सकते हैं नवेंबर का ही लेवल फिलाल चल रहा है जो 18,075 पे है अभी से काफी नीचे के स्टर पर है वो लेवल इसके लिए पॉसिबिलिटी है कि यहाँ पे हमें इंडेक्स में वुलिटालिटी काफी देखने को मिल सकती है इसी के साथ हमारा एक ओवराल बड़े पैमाने में मार्किट का सेटप का 18,800 का टागेट पेंडिंग था जो मार्किट ने अचीव किया है और यहाँ से थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग और कंसॉलिडेशिन की उम्मीद काफी भढ़ जाती है तो ओवराल नया लेवल यहाँ पे नजदी का इस्टाबलिश नहीं हुआ है एक बड़ा टागेट अची हुआ है तो थोड़ा सा शॉट टर्म में मार्केट रेंज बांट रह सकता है इसी के साथ यदि हम एकदम शॉट टर्म सेंटिमेंट की बात करें तो वो भी हलका नेगेटिव टर्न हुआ है और मोमेंटम भी हमें मार्केट में उतना नहीं दिख रहा है एफायर प्रो की पुजिशन्स पे यदि हम देखें तो इंडेक्स ऑप्शिन्स में एग्रेसिव नेट शॉट पुजिशन्स देखी गई है जबकि इंडेक्स फ्यूचर्स में मिक्स पुजिशन्स है विदाउट टूमच एग्रेशन निफ्टी में ओपन इंट्रेस्ट बिल्डप 18,600 पुट 18,800 कॉल पे है जबकि बैंक निफ्टी में 43,000 पुट और 43,300 कॉल पे maximum open interest देखा गया है पिछले एक महीने की weekly expiries से यदी हम देखें तो यह range काफी narrow होता जा रहा है इसी के साथ हमने इंडिया विक्स में भी काफी गिरावट देखी है जिसके वज़े से premiums थोड़े unattractive हो गए है option writers के perspective से so overall यह सब factors को ध्यान में रखते हैं हमें लग रहा है कल की expiry के लिए 18,800 का resistance के साथ if you trade करना चाहिए और थोड़ी negative bias रहने की उम्मीद है thank you and have a nice trading session